एक बात जो मैं हैवी टर्न आउट देखता हूं उसका एक कारण में देख रहा हूं कि हर्याणा में महिलाओं का मत्दान पूरुसों से साथ जादा हुआ होगा डीटेल सभी तक मेरे पास पहुंची नहीं और उसका एक प्रमूख कारण है शराब बंदी का भारती जिंदाप और विकास के साथ एक प्रकार से बंसेलाल का नाम जुड़ा हुआ है हर्याणा में विकास नाम की चीज़ के साथ बंसेलाल आइडेटिफाइड है तो लोग भी चाहते हैं पिछले 20 साल से कुछ हो ही नहीं रहा है प्रजनलाल का करप्शन वगरे तो बाकी जो नेशनल लोग हैं कहीं पर भजनलाल जी के लोग हैं दोनों किसी एक हैं तो दूसरी दूसरे हैं लेकिन हम हर जगा पर एज कर रहे थे कैम्पेंड के बिगिनिंग से ही और जैसे ही समझोता डिकलेर हुआ भारतिया जन्ता पार्टी और एकदम से अब चली गई थे कि पहले आप से दरसल बात यह हैं कि बंसिलाल जी और चौटला जी दोनों चाहते थे भारतिया पार्टी उनसे समझोता करें और वे लगातार कोशिश कर रहे थे लेकिन हम हर्याना की जनता का मूर जानते थे हर्याना की जनता ने चौटला को भी देखा है बंसिलाल जी को भी देखा है और हर्याना की जनता चौटला जी को पसंद करेंगी ऐसा नहीं लगता था हर्याना की जनता के मन में देविलाल के लिए एक भाव है चौटला जी के लिए दूसरा भाव है देविलाल जी होते तो जनता का मूड अलग होता है यह पूरा एसस्मेंट हमारे पास था ऐसी स्थिति में हम डूबना नहीं चाहते थे हम हर्याणा के अनुकुल कुछ करना चाहते थे और हमने इंद्रिने किया अब बंसेलाल जी भारतिय जनता पार्टी के खिलाप नहीं रहे हैं है कि अब हिंदौस्थान में भाजभा की सरकार चाहिए और हर्याना के अंदर बंसेलाल जी एच्फच को लेकर के हर्याना की सेवा करना चाहते यह आभ्यान उन्होंगे दो और उसमें कभी भी उन्होंने कमी नहीं की, कटोती नहीं की, इसलिए मुझे नहीं लगता है कि एक प्रकार से वो भाज़पा के विरोधी मानस के लोग है। में कुछ कहना उचीत नहीं है, हिमाचल के अंदर कॉंग्रेस गवर्मेंट है, चार लोग सभागी सीटे हैं, भारतिय जनतापारटी आज तीन सीटों पर बढ़त पर हैं, और एक सीट पर हम काफी अच्छी फाइट दे रहे हैं, हमारी फाइट है सुखराम जी के साथ, और व महां करप्शन के मुद्दे को लेकर करके हम लड़ाई लट रहे हैं, लेकिन वहां अभी कुछ क्षेत्रों में चुनाओं बाकी हैं, और आज के पोलिंग का जो रिपोर्ट मेरे पास हैं, उससे लगता है कि सुर्खराम की हालत बहुत खराब है, संभावना में देख रहा ह मन्नी में हमें कोई समश्चा नहीं है, मन्नी में कुलू और मन्नी टफ नहीं है, हमारी फाइट बड़ी तेजी से हुई अभी चुनाओं उसका अधा बाकी है, कुछ पोलिंग बूथ हैं, जहां बर्फ गिरी हुई है, वहां पोलिंग 30 को होने वाला है, वहां क्या सिंद्र सरकार के द्वारा पिछले कई सालों से लगाकार हिमाचल को अन्या है, हिमाचल की भावनाओं को पुदेड़ना, इन बातों को लेकर के लोग उखड़ गए हैं, और हिमाचल के साथ कोई न्याए नहीं हुआ है, सिंटर गवर्मेंट से, काफी उनकी मांगे वैसी क पड़ी हैं, और हिमाचल की कॉंग्रेस की लिडर्सीप, हिमाचल की समश्याओं को लेकर के दिल्ली के साथ बात तक करने की उसकी हैसियत नहीं रही है, और उसके एक हिमाचल के लोग बहुत नाराज हैं, लेकिन शामता कुमाजी के सरकार को लेकर के यह बात जोड़ों कु पाल सर्मा है, उन्होंने पब्लीक ली बयान दिया है, भारती जिन्ता पार्टी के कैंडिडेट्स को विजय बनाने का. प्रारम में अचानक जब समाचार मिलते हैं, तो कार्यकरता के मन को थोड़ा प्रशन उड़ता है, लेकिन आखिर करें आमारी पार्टी में कार्यकरता इस बातों को समझते हैं, कि हमने एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़नी है, तो कभी-कभी हम विबिशन का भी साहय ले लेते हैं, और हमने लिए हैं, तो कि यूद्ध था ये यूद्ध था एक रणनती के तहएत, हिंदुस्तान में हम एक मैसेज दोनों को लोगों को देना चाहते थे, कॉंग्रेस तूट रही हैं, कॉंग्रेस पराजीद हो रही हैं, और कॉंग्रेस के लोग भाग रहे हैं, पहले हम लोग 20 थे, 26 में से, मैं अभी भी मानता हूँ, आज हिंदुस्तान के अंदर, देश में कॉंग्रेस की सरकार बदलने का जो माहूल बना है, वो गुजरात में 89 से बना हूँ है, गुजरात की जनता, 89, 91, and this is the third election, 96, कॉंग्रेस को उखाड फैकने के लिए वोट कर रहा है, और गुजरात की जनता ने 7 साल पहले तैक किया ला था, कि हम किसी भी हालत में कॉंग्रेस को इस देश में राज करने नहीं देंगे, दो-दो बार उसने कॉंग्रेस को उखाड के फैका है, पहले 26 में से 23 दिया इस बार 26 में से 20 दिया गुजरात की जनता का मूड आज भी कायम है वो किसी भी हालत में कांग्रेस को टॉल्रेट नहीं करता है वो कांग्रेस को उख़ड फैक देगा और इस चुनाव में भी गुजरात की जनता के उस मूड का रिफलेक्शन में देख रहा हूं मतदाताओं पर कोई फर्क मुझे नहीं देखता है कायर करता हूं कि मन में राजी नाराजी की समश्याएं हैं लेकिन उसको भी हम बहुत हद तक ठिक ठाक करने में सफल हुए हैं मैं मानता हूं कि पहले से हम बढ़ेंगे मैं अख़बारों के सरवे में एक बात पर होता हूं आख़बारों के सरवर के आधार पर हमें कहर रहा हो कि आज वो तुसर्टी पर्सन फोतिंग वोट कि 20 फ्लोटींगर ये चुनाव के अंदर 2% बी फ्लोटींग वहत बड़ी ताकत होते हुए शार्षण को यहां से यहां कर सकते हैं और जो 20% floating vote होता है तो वो floating vote ruling party का नहीं हो सकता है अगर वो ruling party का vote होता तो कब कही decided होता उसका मतलब है कि वो other than Congress का vote है और वो voter floating इसलिए हैं उसके मन में एक चिंता है कि कौन आगे जा रहा है मैं किसको वोट दूँ तो सरकार बनेगी उस उधेड़ बुन में है और आज उसको लग रहा है कि भारती जनता पार्टी का गोड़ा नंबर एक पे है फ्रंट रंडर हम है इसलिए मैं बहुत विश्वास से देख रहा हूं और मेरे कि इस धारणाओं को गलत निका लेगा और भारतिय जनता पार्टी को पूर्ण बहुमत देगा मैं मानता हूं यह हंग पार्लामेंट की चर्चा तब निकलती है जब कॉंग्रेस पराजीद होने वाली है और यह कॉंग्रेस की चाला की रहती है कि जब जब उसको पराजे का मतदाताओं का यह अपमान है हिंदुस्तान का मतदाता इतना मैचोड है कि पिछले बार करनाटक के चुनाओ हुए उन्होंने कहा था हंग पार्लामेंट बनेगी दुनिया भर के लेख लिखे जा रहे थे हंग एसमली नहीं बनी करनाटक में क्लियर कट मैजोरिटी आई महा पिछले कितने ही चुनाओ देखिए हिंदुस्तान में चुनाओ से पहले हंग एसमली की चर्चा होती क्योंकि पराप कंग्रिद हार रही है और परनाम आता है क्लियर कट मैजोरिटी का इस पार्लामेंट में भी हिंदुस्तान का मतदाता जो दस-दस लोग सभा के चुनाओ लड़ चुका है लड़ा चुका है वो दे चुका है वह ऐसा इन डिसिसीव निरने नहीं करेगा वह क्लियर कट डिसिजन लेगा और वह भारतिय जनता पार्टी के पक्ष्वाल होगा अगर तो नसेमाराव की कॉंग्रेस बड़ी पार्टी के रुप में गुबरी तो गहिर फाजपाई पार्टी यह सपोर्ट करती है कॉग्रेस को उसमें बीजिटिक बून का क्या होगा भारतिय जनता पार्टी का पीशे हटना को कोई सवाल ही नहीं उठता है इस बार भारत पार्टी के खिलाब 50 साल से कॉंग्रेस ने देश की जो दूर्दशा की है उसके खिलाब लड़ाई लड़ रहे तो हमारी किसी व्यक्ति के खिलाब लड़ाई थोड़ी है पचास साल में देश को नुक्षान कि आया उसके खिलाब लड़ाई है तो नर्सिराम है नहीं है यह हमारे वीचारों का भीशे नहीं है देखिए भारतिय जनता पारटी ने अपने मैनिफेस्टों में साफ कहा हुआ है हम मिनिमम ग्लोबलाईजेशन के पक्ष में हैं मैक्सिमम लिबरलाईजेशन के पक्ष में हम इस देश में उन मल्टी नेशनल का स्वागत करते हैं जो देश में modern technology को लेकर के आते हैं देश के infrastructure को ठीक करने के लिए आते हैं देश के parts के field में आते हैं वेलकम लेकिन हम Pepsi और potato chips ऐसे कामों के लिए multinational का स्वागत नहीं करते हैं यह नीती भारती जंतापाटी की साफ है